नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में शाउमी रेड्मी नोट 10 वर्सस वीवो वाय 21T का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनो फोन के डाइमेंशन की दोनो फोन की लेंथ की बात करे तो रेड्मी नोट 10 में 6.31 इंच जब की य21T में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है Width की बात करें तो Redmi Note 10 में 2.93 इंच जब की Y21T में 2.99 इंच की Width मिलती है बात करें थिकनेस की तो Redmi Note 10 में 0.33 इंच जब की Y21T में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं weight की तो Redmi Note 10 में 178.8 ग्राम्स जब की Y21T में 182 ग्राम्स का weight देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Redmi Note 10 में Super AMOLED जबकी Y21T में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Redmi Note 10 में 6.43 इंचर जबकी Y21T में 6.58 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन Redmi Note 10 में 1080 by 2400 और Y21T में 1080 by 24008 मिलता है Screen to Body Ratio Redmi Note 10 में 83.53 प्रतिशत जबकी Y21T में 83.76 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Redmi Note 10 में 409 प्रतिश प्रतिश जबकी Y21T में 401 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Redmi Note 10 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Y21T की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो Redmi Note 10 में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है और Y21T की बात करें तो उसमें 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानी की Selfie Camera की तो Redmi Note 10 में सिंगल देखने को मिलता है जिसमें की 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते है और Y21T में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें 3 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speak के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Redmi Note 10 में Adreno 612 जबकी Y21T में Adreno 610 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Redmi Note 10 में Qualcomm Snapdragon 678 और Y21T में Qualcomm Snapdragon 680 मिलता है बात करें RAM की तो Redmi Note 10 में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 4GB, 6GB की RAM मिलती है जबकी Y21T में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते है वो Redmi Note 10 में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 128GB, 128GB की Storage मिलती है जबकी Y21T में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो Redmi Note 10 में अप टो 512GB जबकी Y21T में अप टो 1TB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब मेन फीचर को देखते हैं Colors की बात करें तो Redmi Note 10 में 3 Colors जबकी Y21T में 2 Colors ओप्शन मिलते है Sub Information देखने के बाद बात करें Price की तो Redmi Note 10 में 3 Variant देखने को मिलते है जिसमें की 4 GB RAM 64 GB Storage के साथ 12,499 रूपीज 4 GB RAM 128 GB Storage के साथ 15,998 रूपीज 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 15,230 रूपीज में मिलता है और बात करें Y21T की तो उसमें एक ही Variant मिलता है जोकी 4 GB RAM 128 GB Storage के साथ 16,490 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Xiaomi Redmi Note 10 में 8 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Vivo Y21T की तो उसमें 8 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है, main camera में Y21T आगे है, front, selfie camera में दोनों फोन सेम ही है, performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम same price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Oppo A12 है, दूसरा Samsung Galaxy M02S है, तीसरा Infinix Note 11 है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo Y12G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये video अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो please like करना मत भूलना